लॉकडाउन के इस दौर में लोगों के मनोरंजन के लिए और उनके अंदर छिपा हुआ टैलेंट बाहर लाने के लिए शहर का M Group अपनी ओर से अलग अलग प्रयास करने में जुटा हुआ है। हाल ही में M Group ने एक Talent Hunt शो का आयोजन किया, जिसमें अलग अलग पार्टिसिपेंट्स ने अपना dancing, singing, stand up comedy, mimicry जैसी चीज़ें कर अपना टैलेंट दिखाया। इस प्रोग्राम को डीपी ज्वेलर्स ने संचालित किया। घमासान डॉट कॉम इसका लाइव पार्टनर और माई एफएम इसका रेडियो पार्टनर रहा। इस Talent Hunt प्रोग्राम को इंडियाज़ गॉट टैलेंट की विनर और शहर की रागिनी मक्कर, श्वेता अरोरा बजाज और आरजे अंजलि ने जज किया। इस Talent Hunt कंपटीशन में भाग लेने के लिए व्हाट्सएप नंबर दिया गया था, जिस पर प्रतिभागियों को 1 से 10 मई के बीच अपनी वीडियो बनाकर डालनी थी। जब से लोगों को इस Talent Hunt के बारे में पता पड़ा, इसे अच्छा Response मिला और व्हाट्सएप नंबर पर लोगों के कई सारे वीडियोस आना शुरू हुए। इस प्रोग्राम को लेकर बच्चों में भी गजब का उत्साह देखते बन रहा था। कई सारे वीडियोस व्हाट्सएप पर आए और Talent Hunt प्रोग्राम को गजब का Response मिलता हुआ दिखा। बहुत सारे वीडियोस आने के बाद 10 मई को इस Talent Hunt प्रोग्राम का रिजल्ट दिया गया और इसमें इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक कैटेगरी में दिव्यांश मूलचंदानी, जयवंत मक्कड़, आरना वेकी, डांस 0 से 9 इयर्स में, डांस में 0 से 9 साल में आध्या चौधरी, सुहाना मदान, आरना अग्रवाल, वहीं टिकटॉक में तनिष्का बजाज, महिका कुकरेजा और हरगुन खुराना को विनर अनाउंस किया गया। इससे पहले भी M Group कई आयोजन करा चुका है। हाल ही में M Group ने एक आर्ट कंपटीशन रखा था, जिसमें 4 कैटेगरी रखी गई थी। पहली कैटेगरी 0 से 6 साल, दूसरी कैटेगरी 7 से 12 साल, तीसरी कैटेगरी 13 से 18 साल और चौथी कैटेगरी 19 और उससे ऊपर की उम्र वालों के लिए रखी गई थी, जिसमें लोगों को अपना आर्ट दिखाना था। इस आयोजन को भी कमाल का Response मिला था और इस आर्ट कंपटीशन में देश के साथ-साथ विदेशों से भी पार्टिसिपेंट्स ने भाग लिया था। इसके बाद M Group ने Talent Hunt का आयोजन किया, जिसे भी गजब का उत्साह मिला। M Group नागरिकों के लिए और भी ऐसे आयोजन आगे करता रहेगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.